राजधानी शिमला के ऐतिहासिक रिज मैदान पर स्थित क्राइस्ट चर्च में लगी ऐतिहासिक बैल की आवाज अब जल्द ही राजधानी शिमला में गूंजेगी। खास ये है कि 40 सालों के बाद राजधानी के लोगों और यहां आने वाले पर्यटकों को ये खास आवाज ऐतिहासिक क्राइस्ट चर्च से आती हुई सुनाई देगी। अलग अलग सुर चर्च के अंदर लगी इस वार्निंग बेल से निकलेंगे, जो हर सुनने वाले को मंत्रमुग्ध कर देंगे। क्रिसमस के दिन इस बेल को चर्च में प्रार्थना सभा से पाँच मिनट पहले बजाया जाएगा और इसकी धुन से न केवल रिज मैदान बल्कि शिमला तारघर तक गूंजेगा। बता दें कि शिमला के ऐतिहासिक क्राइस्ट चर्च में डेढ़ सौ साल पुरानी एक वार्निंग बेल है। इस बेल को जब यहाँ ब्रिटिश काल के समय चर्च का निर्माण हुआ था, उस समय इंग्लैंड से लाया गया था। जब इस बेल को यहाँ लाया गया तो उसके बाद उन्नीस तक लगातार इसकी आवाज से ऐतिहासिक चर्च और राजधानी शिमला गूंजती थी, लेकिन उसके बाद इस बेल में आई तकनीकी खामियों के चलते ये बेल खराब पड़ी थी और इसे बजाया नहीं जा रहा था। बीते 40 वर्षों से न केवल इसे ठीक किया गया और न ही इसे ठीक करने को लेकर कोई प्रयास किए गए। अब इस बेल को शिमला के ही निवासी मिस्टर विक्टर डीन ठीक कर रहे हैं। इन्होंने इस बेल के पूरे सिस्टम को स्टडी करने के बाद ही इसे ठीक करने का काम शुरू किया है। चर्च के फादर मोहनलाल ने कहा कि मिस्टर विक्टर डीन इस बेल को ठीक कर रहे हैं। अपना पूरा समय उन्होंने इस काम के लिए दिया और इस बेल के जो पार्ट्स गुम हो गए थे, उन्हें नए सिरे से बनाने के साथ ही जो पुराने पार्ट्स खराब हो गए थे, उन्हें दोबारा से ठीक किया गया है।
है, ये इंग्लैंड से यहाँ लाई गई थी। ये छः अलग अलग पाइप्स है जिसको एक म्यूज़िकल तौर पे बजाया जाता है। पूरा म्यूज़िक इसमें निकलता है। और ये चर्च से पहले, आधा घंटा पहले एक वार्निंग बेल होती है कि हमारा चर्च की जो आराधना शुरू होने वाली है तो लोगों को ये तैयारी के लिए बेल कहा जाता है, उसे बजाया जाता है ताकि लोग तैयार हों और वो चर्च की ओर आराधना के लिए आते हैं। और दूसरी, जैसे चर्च स्टार्ट होने वाला होता है, उस समय इसे बजाया जाता है। लेकिन उन्नीस सौ बयासी से लेकर अभी तक ये बेल बंद पड़ी थी, क्योंकि इसकी जो तारें थी और कुछ उसके पार्ट्स वो टूट गए थे और जो नहीं मिल पा रहे थे और ना ही किसी ने इसको ठीक करने की कोशिश की गई।
तो लास्ट ईयर से हम इस प्लान में थे कि क्यों ना हम इसे फिर से रेनोवेट करके फिर से बजाया जाए और लोगों ने भी साथ दिया और ख़ासकर मिस्टर विक्टर डीन जिन्होंने पूरा समय इस का, काम के लिए दिया और रात दिन इसके जो पार्ट्स गुम थे उसको नया बनाया और जो पुराने पार्ट्स थे उनको फिर से पेंट करके रगड़ के उसको फिर से नया बनाकर नई वायर, नया रस्सा, नए हैमर्स सब कुछ बना के अब नए सिरे से वो तैयार कर रहे हैं और उम्मीद है कि एक दो दिन में ये चालू हो जाएगी।
इसमें जो
इसके ठीक करने वाले हैं मिस्टर विक्टर डीन, यहीं शिमला के हैं, हमारे लोकल ही हैं और पहले भी उन्होंने कोशिश की थी और ऑफ़र किया था कि मैं इसे ठीक कर सकता हूँ, लेकिन किसी ने साथ नहीं दिया। लेकिन इस समय क्योंकि हम भी अपने, मेरी भी ये चाहत थी कि ये बैल फिर से बजे, तो मैंने कुछ लोगों को तैयार किया और कुछ लोगों ने कंट्रीब्यूट भी किया। अभी तो अभी हमने हिसाब इसका नहीं लगाया कि टोटल कितना खर्चा इस पर हुआ है, वो लास्ट में जब हम देखेंगे। और कुछ पार्ट्स जो थे हमारे एक सरदार जी पुराने बस स्टैंड पर है, वो उन्हों उनके पास एक सैंपल लेके गए, उन्होंने पूरा लोहा लेकर पीट के उसको पूरा सांचे में ढाल के नए वो पार्ट्स को तैयार किया और जिसकी वो चूड़ियाँ ख़त्म थी उसको नए से सिरे से चूड़ियाँ निकाली और वो पार्ट्स वगैरह ठीक किए।
पार्ट्स कहाँ से लाए हैं?
जो उसके हैमर्स उसके जो लकड़ियाँ ख़राब थी उस लकड़ी को खराद के फिर से फिट करके उनको तैयार किया गया।
बात करें।